अस्सलाम वालेकुम। तो देखिए, आज की रेसिपी है ये ज़बरदस्त yakhni biyani की recipe. Eid पर मैंने ये बिरयानी बनाई थी तो मैंने इसे टिकटॉक पे भी दिया था और यूट्यूब पे भी। तो सबने ही फरमाइश की थी कि इसकी फुल वीडियो आप सब हमारे साथ शेयर करें। तो बस चलिए बनाते हैं। इसके लिए देखिए, मैंने लिया है डेढ़ किलो के करीब गोश्त और दो किलो चावल मैं इसमें ऐड करूँगी। डेढ़ किलो मैंने गोश्त लिया है, हड्डी वाला है और थोड़ा सा हमने रवाज वाला इस्तेमाल किया है। तो इसकी यखनी बनाने के लिए देख लेते हैं, मिर्ची, टमाटर, प्याज की ज़रूरत है, कुटी मिर्च है वन टीस्पून, नमक है वन वन हाफ़ टी स्पून, कुछ खड़े गरम मसाले यूज़ करेंगे, स्टार है, लौंग है, काले मिर्चें हैं, दालचीनी एंड ज़ीरा। तो ये सारे गरम मसाले और ये मसाला डालकर हम चढ़ाएँगे अपनी यखनी को, ताकि हमारी यखनी के अंदर खुशबू और स्पाइस दोनों ही आए, ठीक है ना? जैसे बिरयानी की हम रेडी करते हैं वैसे ही। तो देखिए मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है, उसमें गोश्त ऐड किया है और अब सारे मसाले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और इसके अंदर हम पानी शामिल करेंगे और इसको गलाने के लिए रखेंगे। और देख लें आप, नमक जितना डाला गया है ऐसा नोट कर लीजिएगा, नमक बिल्कुल भी आपका फिर ख़राब नहीं होगा। डेढ़ चम्मच मैंने नमक इसमें शामिल किया है और बाकी का भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। तो देखें इसके अंदर पानी शामिल करेंगे इतना कि गोश्त अच्छा सा डूब जाए हमारा और इसके अंदर प्रेशर कुकर के अंदर इसको बंद करके रख देंगे। तो दो सीटी आनी चाहिए प्रेशर कुकर में, तकरीबन हमारा गोश्त उसमें गल जाएगा। साथ ही होममेड, तो देखिए ये होममेड बिरयानी मसाला है। इससे पहले बिरयानी की रेसिपी, कराची बिरयानी की रेसिपी में इसका लिंक दे दूँगी मैं। और इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो देखें हमारी यखनी जो है एकदम गल चुकी है। तो प्रेशर कुकर की दो सीटी के अंदर हमारा गोश्त देखें गल चुका है। बोटी मैं आपको तोड़कर दिखा रही हूँ, आप देख लें कि कितना गलाना था हमने इसको, कितने आसानी से हाथ की मदद से ही टूट रही है। इसको करते हैं साइड पे और रेडी करते हैं भगार। तो चलिए भगार के लिए देखें खड़े गरम मसाले लिए हैं, लौंगे, ज़ीरा, दालचीनी, फूल बादियान, काली मिर्च, साथ ही वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून जो है पिसी हुई लाल मिर्च, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च और वन टीस्पून देखिए इसमें चाइनीज़ सॉल्ट का ऐड करेंगे और हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर का। और साथ ही होममेड जो बिरयानी मसाला है वो टू टेबल स्पून ऐड करेंगे। चार बड़ी प्याज़ें ली हैं, उनको स्लाइसिंग में कटिंग कर लिया है। कुछ हरा धनिया, पुदीना और साबुत मिर्चें ऐड करेंगे। और देखिए मैंने एक प्याली ली है कुटी हुई हरी मिर्चें, आधा किलो के करीब टमाटर ऐड करेंगे। वन प्याली हम ऐड करेंगे दही और वन प्याली हम ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। और देखेंगे जो मैं ऑयल ऐड कर रही हूँ ये दो कप के बराबर मैंने लिया है, तकरीबन आधा किलो। दो किलो चावल में आधा किलो ऑयल का इस्तेमाल करेंगे हम। अब साथ ही इसमें डालेंगे प्याज, इसको करेंगे हम अच्छा सा ब्राउन। तब तक मैं आपको चावल नोट करा दूं। तो देखिए हमारे चावल सोक हो रहे हैं, बासमती राइस लिया है मैंने और बस मैं इसे 10 से 15 मिनट ही सोक करूँगी, ज़्यादा नहीं।
तो देखें, प्याज हो चुकी है हमारी ब्राउन, उसको मैंने एक साइड पे कर लिया। इसमें ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट, जो कि चार टेबल स्पून बनता है। एक किलो में दो चम्मच और एक किलो में दो चम्मच, ठीक है? तो दो किलो चावल है तो चार टेबल स्पून बना है हमारा ये जिंजर गार्लिक का पेस्ट। इसके बाद ऐड करेंगे इसमें कुछ खड़े गरम मसाले और इसको करेंगे अच्छा सा हम भूनेंगे ऑयल में डालकर। तो देखें आप कितना मज़ेदार सा हमारा जो है वो पुलाव बिरयानी टाइप बन रहा है। अब इसमें ऐड करेंगे देखिए लाल टमाटर। और देखें जब बड़ी चीज़ में पका रहे होते हैं ना तो इस तरह थोड़ी प्रॉब्लम होती है क्योंकि मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ तो ये धुआं जो है बार बार मेरे कैमरे पर आ रहा है और शायद आपको स्क्रीन जो है सही दिखाई नहीं दे रही। इसमें डालेंगे देखें हरी मिर्चों का पेस्ट। तो ये मिर्चें तकरीबन आधा पाव के करीब थी, अगर आप मेजरमेंट करेंगे तो बाकी इसी सारे मसाले ऐड करेंगे इसमें हम। और इनको मैंने ग्राइंड कर लिया था क्योंकि दो किलो चावल थे, इसलिए मैंने ये आधा पाव हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। अगर आप स्पाइस ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो फिर ज़्यादा ऐड कर लें। अब इन मसालों को अच्छे से हम भूनेंगे और जो कि हमारी यखनी गल चुकी थी उसमें से जो गोश्त है वो निकाल कर इस मसाले में ऐड करेंगे हम। तो देखिए मैंने गोश्त को इस तरह एक प्लेट में निकाल लिया है, हमारा पानी एक तरफ है, इसे भी ऐड करेंगे ताकि गोश्त के अंदर जो है ना हमारे मसाले का जो है टेस्ट आए। गोश्त बिल्कुल भी आपको फीका महसूस ना हो। तो जब आप बोटी यानी कि तोड़ेंगे, खाएंगे तो उसमें मसाले की जो चटपटा यानी कि स्पाइस और नमक सब महसूस हो। तो देखिए इस तरीके से मैंने गोश्त को मसाले के साथ डाल के अच्छा सा भुना है। अब बारी इसमें फ्राइड अनियन डाल रही हूँ, कुछ इसमें हरा धनिया पुदीना ऐड करेंगे हम ड्राई। इस टाइम पर अगर आप इसमें आलू बुखारा खाना पसंद करते हैं तो वो ऐड कर लीजिए। साथ ही इसमें ऐड करेंगे देखिए एक प्याली का दही। बहुत ही ज़बरदस्त बिरयानी बनकर तैयार हो जाती है ये। इसमें सारे बिरयानी मसाले डाले गए हैं, मगर इसको बनाएंगे हम पुलाव स्टाइल के अंदर ही, ताकि हमारे चावलों में जो है ना इसका एक एक जायका बरकरार रहे, हर दाने दाने के अंदर जो है चावल के गोश्त और यखनी का जायका आए। तो देखें दो चम्मच उस टाइम डाला था और दो चम्मच ही हम अब चावल डालने के बाद इसमें ऐड कर रहे हैं बिरयानी मसाला। और साथ ही इसमें मैं नमक भी आपको बता दूं, जैसे मैंने आपको बताया था कि हमने डेढ़ टेबल स्पून जो है उस वक्त ऐड किया था यखनी के अंदर, और अब बारी है इसमें नमक भी ऐड करने की। तो देखें एक किलो चावल में हम दो से ढाई चम्मच जो है यूज़ करते हैं नमक का। तो इसमें देखें दो टेबल स्पून के करीब मैं इसमें नमक शामिल करूँगी। उसके बाद हम इसे चख लेंगे। चखने के बाद अगर हमें लगेगा कि कम है तो हम ऐड कर लेंगे, और अगर लगेगा कि ये सही है, चटकीला सा है, तो नमक बिल्कुल परफेक्ट रहेगा आपका।
और पानी का भी मैं आपको बताती चलूँ तो देखिए मैं एक चम्मच की मदद से आपको ये मेज़रमेंट समझा दूँगी कि यानी कि कितना इंच होना चाहिए पानी, चावल के ऊपर कितना होना चाहिए हमारा पानी। और फिर आपको इस बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी, चावल टूटेंगे नहीं, पानी ज़्यादा नहीं होगा आपका। तो देखिए एक स्पून लिया है मैंने और इसको मैंने डाला है अंदर। और देखें ये इतना इंच जो है ना हमारा स्पून अंदर टिप हुआ है, चावल के ऊपर रहा ये। तो तकरीबन इतना ही पानी आपने ऐड करना है। अब बारी रहती है देखें ज़र्दा कलर ऐड करने की। तो मैं चाह रही थी इसमें ज़ाफ़रान ऐड करना क्योंकि ईद पर मैंने ज़ाफ़रानी कलर ऐड किया था, लेकिन ज़ाफ़रानी कलर इस वक्त अवेलेबल नहीं था। तो इसमें देखिए मैंने दूध का ऐड किया है और ज़र्दा कलर ऐड किया है। तो जब हम दूध से इसको बनाते हैं तो ये बिल्कुल ज़ाफ़रानी कलर ही अब बनता है और इसकी खुशबू भी ज़ाफ़रानी होती है। और इस दूध के अंदर मैंने हाफ़ ढक्कन कह लें या जो भी कह लें, उसके अंदर मैंने डाला है केवड़ा वाटर। तो देखें पानी हमारा कितना अच्छा सा ड्राई हो रहा है, हमारे मसालों और गोश्त के साथ हमारा चावल कितना ज़बरदस्त तरीके से पक रहा है। और देखिए कम्प्लीटली ड्राई हो चुका है। तो जो मैंने टमाटर बचाए थे ऊपर से ऐसे उनको सेट किया है हमने। और इस पर डालेंगे हम फ्राइड अनियन जो हमने बचाई हुई थी, कुछ हमने डाली थी मसाले के अंदर और जो बचाई थी अब वो हम ऊपर से इसमें ऐड करेंगे। इस टाइम पर अगर आप लेमन खाना पसंद करते हैं तो इसमें लीमू के भी स्लाइसेस लगा सकते हैं। और डालेंगे इसमें हम फूड कलर जो कि हमने ज़ाफ़रानी कलर की तरह ही बनाया है, लेकिन ज़ाफ़रान की जो खुशबू होती है वो ज़्यादा अच्छी होती है। और इसे ऐड करने के बाद करेंगे हम इसको कवर, दस मिनट के लिए इसको हम करेंगे दम। तो देखें गाइस दस से बारह मिनट हो चुके हैं, हमारी जो बिरयानी है वो एकदम रेडी है, परफेक्ट दम पर आ चुकी है। तो जब हम ज़्यादा क्वांटिटी में कोई चीज़ बनाते हैं तो उसको चलाने के लिए एक चम्मच का इस्तेमाल करती हूँ मैं। ईद वाले दिन भी ऐसा ही किया था मैंने। तो देखेंगे मैंने अपनी वालदा से चलवाया है और इस वक्त देखेंगे ये जो चम्मच की जो डंडी होती है ना, उससे हम इस चावल को चलाते हैं ताकि हमारा चावल जो है वो टूटे ना और अच्छा सा ऊपर नीचे भी हो जाए। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि नीचे वाले चावलों में दम आ जाता है, ऊपर वाले चावल रह जाते हैं। तो आप देखें कितने खिले खिले चावल हमारे रेडी हुए हैं। एक एक दाना हमारा खिला खिला है और बिल्कुल प्रॉपरली पक चुका है। इसमें बिल्कुल भी कनी भी बाकी नहीं रही क्योंकि मेरे घर में जो है वो कनी वाले चावल कोई नहीं खाता, तो मुझे प्रॉपरली दम देकर पकाने होते हैं ये चावल। और देख लें आप कितना ज़बरदस्त खिला खिला चावल रेडी हुआ। तो देखें गाइस ये इसका फ़ाइनल लुक है, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और आपको दिखाएंगे कि कितनी मज़ेदार बिरयानी बनकर तैयार हुई है ये। कैसे हमारे चावल जो है मज़ेदार से हैं, खिले खिले हैं और खुशबूदार हैं, जो होममेड मसाला बनाया गया था। तो चलिए इसको टेस्ट कर लेते हैं, आपके सामने इसको टेस्ट कर रहे हैं। और इसे हाथों से ही खाइएगा क्योंकि हाथ से खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। तो जब खा लेंगे ना आप हाथ से, उसके बाद भी आपके हाथों से इसकी खुशबू नहीं जाएगी। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।